आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
A question is a polymer having monomer units blank, और ये हमें दिया गया है यूनिट, ठीक है, ये monomer यूनिट हमें दिया है। अगर इसको हम ध्यान से देखें तो इसमें क्या है, टू हमारी रिपीटिंग monomer यूनिट्स है। टू रिपीटिंग monomer यूनिट कौन सी है, ये वाली है। अगर हम यहाँ से ब्रेक डाउन करेंगे इसे तो हमें दो monomer यूनिट्स मिलेंगी, ठीक है। तो टोटल ये जो हमें पॉलीमर दिया है इसमें total number of monomer units कितनी है, total number of monomer units इसमें दी गई हैं हमें टू, ठीक है। अगर हम इन दो यूनिट्स को सेपरेट कर लेंगे तो पर यूनिट हमारी क्या आई है, C C H three C H three C H two, ठीक है। और ये सी एच टू आगे किसी से कनेक्टेड है और यहाँ पे ये एन है और फिर से ये सी एच टू आगे आ जाएगा, C C H C C H three, ठीक है। तो ये जो हमारी monomer यूनिट है इसका नाम होता है आइसोब्यूटाइलिन, आइसोब्यूटाइलिन ये है हमारी यहाँ पे monomer यूनिट, monomer यूनिट। और ये जो पॉलीमर बनाती है एंड जो पॉलीमर फॉर्म होता है, पॉलीमर फॉर्म्ड, हमारा जो पॉलीमर फॉर्म्ड होता है वो होता है यहाँ पे पॉली आइसोब्यूटाइलिन, पॉली आइसोब्यूटाइलिन, ठीक है। ये पॉली आइसोब्यूटाइलिन हमारा यहाँ पे monomer फॉर्म होता है, ठीक है। तो होता क्या है इसमें बेसिकली डबल बॉन्ड अगर हम इसको लें तो ये हमारी ब्यूटीन आइसोब्यूटीन यूनिट होती है, C H two C C H three and C H three, और ये होता है यहाँ पे डबल बॉन्ड, ठीक है। इस डबल बॉन्ड का ब्रेक डाउन हो जाता है, जो यहाँ पे एक बॉन्ड बनाता है और आगे बॉन्ड बनाता है। जब इस डबल बॉन्ड का ब्रेक डाउन हो जाएगा तो ये जाके यहाँ से एक बॉन्ड बना लेता है, सिंगल बॉन्ड सी, सॉरी ये सी है, ठीक है, ये सी है, यहाँ पे सी एच थ्री है और यहाँ पे सी एच थ्री है। तो ये जाके आगे और बॉन्ड बनाता है, जाके आगे बॉन्ड बनाएगा। तो ये आइसोब्यूटीन जो होता है, आइसोब्यूटीन जो है यहाँ से हमारा निकल के आया है आइसोब्यूटाइलिन। तो यहाँ पे जो हमसे पूछा गया था a polymer having monomer units two, यहाँ पे टू monomer यूनिट्स हैं, टू ऑफ आइसोब्यूटाइलिन, आइसो सॉरी ये आइसोब्यूटाइलिन है, इज पॉली आइसोब्यूटाइलिन।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।